Welcome students, आज की इस ऑनलाइन प्रैक्टिकल क्लास में आप सभी का स्वागत है। और आज की इस Plant Taxonomy Practical class में हमने जो फ्लावर लिया हुआ है वह है Amaltas, जिसे हम जानते हैं लेबरनम या गोल्डन सोवर के नाम से। और इसके अगर हम वानस्पतिक नाम की बात करें, बॉटनिकल नेम जो होता है इस प्लांट का वह होता है Cassia fistula, जो कि लीनियस के द्वारा दिया गया था। तो आज हम इस वीडियो में इसी Cassia fistula के फ्लावर के बारे में संपूर्ण जानकारी जानेंगे और बात करेंगे कि इसमें फ्लावर के अंदर कौन-कौन सी संरचनाएँ जो है होती हैं और किस-किस तरीके से होती हैं। और ये जो है पीले रंग के पुष्प जो है आप इस Cassia fistula के देख सकते हैं, जो कि काफ़ी सुंदर दिखाई देते हैं। और इस पादप को जो है गार्डन में सजावट के लिए लगाया जाता है। एक मीडियम में साइज का ये ट्री होता है। तो ऐसे में हम शुरुआत कर रहे हैं, जैसा कि आपको नाम तो बता ही दिया कि ये Amaltas है, जिसको हम गोल्डन सोवर भी कहते हैं, और इसका बॉटनिकल नेम जो है वो Cassia fistula है। इसके अगर हम हैबिट और हैबिटाट की बात करें तो आपको इसका स्वभाव बताया कि ये जो है एक मीडियम साइज का ट्री होता है, जो कि जनरली गार्डन्स में और रोड के साइड में ये सजावट के लिए लगाया जाता है, क्योंकि इसके जो पुष्प हैं वो दिखने में काफ़ी सुंदर होते हैं। और साथ ही साथ ये जो पौधा होता है वो छाया के भी काम में आता है। रूट की बात करें इस पादप के अंदर तो रूट जो है वो चूंकि ये द्विबीजपत्री पादप है तो ऐसे में ब्रांच टैप रूट सिस्टम जो है यहाँ पर पाया जाता है। स्टेम हम देखें तो एक वृक्ष है ये, तो ऐसे में जो स्टेम मिलता है यहाँ पर वह ऊर्ध्व अर्थात इरेक्ट मिलेगा, एरियल मिलता है, और जो स्टेम होता है वो काफ़ी वुडी रहता है। ये आप एक ब्रांच से देख सकते हैं, वुडी जो है स्टेम यहाँ पर पाया जाता है। साथ ही जो है सिलेंड्रिकल होगा, ये सॉलिड होता है अर्थात ठोस, बेलनाकार और ब्रांच्ड होता है। और यहाँ पर किसी भी प्रकार की जो है कह सकते हैं कि एक तरीके से कोई लीफ बेस वगैरह नहीं पाया जाता, तो ऐसे में ये ग्लेबरस होता है। तो ये तो बात हो गई इसके स्टेम की। अब हम बात करेंगे इसके लीफ के बारे में। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये जो है Cassia fistula की लीफ हमने ली हुई है। तो इन लीफ में आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो लीफ आप देख पाएंगे वो एक तो शाखा पर लगती है और साथ ही तने पर भी लगती है। तो ऐसे में ये होती है स्तंभीय और शाकीय अर्थात कोलाइन एंड रेमल होती है। और यहाँ पर हम जब देखेंगे अनुपर्ण को तो यहाँ पर एक बहुत ही सूक्ष्म जो अनुपर्ण है आपको जिस स्थान से पत्ती निकलती है वो दिखाई देता है। तो ऐसे में यहाँ पर आप देखिए कि अनुपर्ण जो है हमें दिखाई देगा। तो ऐसे में ये जो पत्ती होती है, पर्ण होती है, वो होती है एस्टिपुलेट। हालांकि ये जो अनुपर्ण होते हैं वो बहुत जल्दी जड़ जाते हैं। अब हम नेक्स्ट करेक्टर की बात करें तो ये जो पत्तियां होती हैं वो आप देख सकते हैं कि अल्टरनेट क्रम में विन्यासित रहती हैं। ये देखिए, एक तरफ इधर से निकलेगी तो जो है दूसरी तरफ ये दूसरी साइड से निकलेगी, फिर अगली साइड से जो है ये लेफ्ट एंड राइट का जो कॉम्बिनेशन है वो चलता रहता है। तो ऐसे में ये जो पर्ण होती हैं वो अल्टरनेट रहती है। और यहाँ पर आप पर्ण को देख करके समझ ही गए होंगे कि ये जो है एक कंपाउंड पर्ण है, अर्थात ये संयुक्त पर्ण है, जो है सरल पर्ण नहीं है, जो कि बनी हुई है लीफलेट्स के द्वारा। तो ऐसे में कंपाउंड पर्ण है और यह एक पिच्छकी पर्ण है। आप पिच्छक यहाँ पर देख सकते हैं कि केवल और केवल जो है एक जो है यहाँ पर किसी प्रकार की अलग से ब्रांचिंग नहीं है। अगर अलग से ब्रांचिंग होती तो ये द्विपिच्छकी हो जाती। ये जो है एक पिच्छकी या जिसको हम कहते हैं यूनिपिन्नेट पर्ण है एंड पेरीपिन्नेट है, समपिच्छकी। पिच्छकों की अगर हम संख्या गिने तो आप पाएंगे कि पिच्छक जो है यहाँ पर हमेशा सम संख्या में लगते हैं। ये देखिए आगे आप देख सकते हैं कि दो की संख्या में इस तरीके से इसमें भी हम देखेंगे तो आप इन पिच्छकों को देखें, ये इसके अंदर जो हमें एट लीफलेट दिखाई दे रहे हैं, आठ लीफलेट दिखाई दे रहे हैं, ये देखिए। तो इस तरीके से ये जो कंडीशन होती है हमारी वो कहलाती है समपिच्छकी। ये आप बिल्कुल साफ देख पा रहे हैं, यहाँ पर समपिच्छक की स्थिति यहाँ पर देखने को मिलती है। अगर एक पर्णक और होता तो ऐसी कंडीशन विषम पिच्छकी कहलाती। तो ये यहाँ पर जो है पेरिपिन्नेट स्थिति पाई जाती है। पर्ण में हम देखें तो वृंत पाया जाता है, तो ये ऐसे में जो पर्ण है वो पीटियोलेट है। लीफ बेस की बात करें तो लीफ बेस थोड़ा सा यहाँ फूला हुआ होता है, तो ऐसे में इसको हम पल्विनस कहते हैं। और लीफलेट के अगर हम आकृति की बात करें तो आप यहाँ आकृति देख पा रहे हैं, लीफलेट की जो आकृति होती है वो थोड़ी ओवेट होती है, दीर्घंडाकार आकृति का होता है ये। और मार्जिन्स की बात करें तो देखिए मार्जिन्स किसी भी तरीके से यहाँ पर कटे फटे नहीं हैं, तो ऐसे में मार्जिन्स जो है वो इंटायर कहलाते हैं। और इसके शिराविन्यास की बात करें, वेनेशन की बात करें तो ये यूनिकोस्टेट रेटिकुलेट शिराविन्यास पाया जाता है, अर्थात एक सिरीय जालिकावत शिराविन्यास जो कि आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। देखिए ये मुख्य सिरा दिख ही रही है इसमें आपको, और मुख्य सिरा से जाती हुई ये जो है पार्श्व शिराएं दिख रही है जो कि जाल का निर्माण करती है, इसलिए ये यूनिकोस्टेट रेटिकुलेट जो है देखने को मिलता है हमें शिराविन्यास इसके अंदर।
अब पर्ण के बाद में हम बात करेंगे इसके पुष्पक्रम या इन्फ्लोरेंस के बारे में, जो कि आप देख सकते हैं। देखिए किस तरीके से यहाँ पर इन्फ्लोरेंस हमें दिखाई दे रहा है। और पुष्पक्रम की बात करें तो पुष्पक्रम में यहाँ पर जो पाया जाता है वो असीमाक्षी असीमाक्षी पुष्पक्रम पाया जाता है, अर्थात रेसिमोस रेसिम पाया जाता है, जिसे हम टिपिकल रेसिमोस भी कहते हैं। तो ये देखिए, ये जो पुष्पाली वृंत है यहाँ पर वो अनलिमिटेड ग्रोथ तक जो है इसमें पुष्प आते जाते हैं। तो ऐसे में ये जो है असीमाक्षी पुष्पक्रम कहलाता है। इसके पश्चात अगर हम देखें तो ये जो पुष्पक्रम है वो लटका हुआ रहता है। इस तरीके से ये जो है पादप के अंदर लटका हुआ पुष्पक्रम पाया जाता है, पेंडुलस कहते हैं इसीलिए इसको। अब हम इसमें नेक्स्ट जो बात करेंगे, जो अब हमारे मुख्य जो बिंदु है वो है इसका फ्लावर की संरचना का अध्ययन करना। तो इसके लिए जो है हम इसका फ्लावर ले लेते हैं। ये हमने जो है यहाँ पर इसका फ्लावर ले लिया है, इसको हम अलग कर लेते हैं फ्लावर को। फ्लावर जो है आप यहाँ पर ये देखिए, ये इसका एक संपूर्ण पुष्प है जो कि दिखने में काफ़ी सुंदर होता है और पीले रंग का जो है ये पुष्प दिखाई देता है। पुष्प में अगर हम शुरुआत करें, इसके नीचे से शुरुआत करें तो देखिए आपको इसमें वृंत दिखाई दे रहा है। तो ऐसा पुष्प जो है कहलाता है सेवरंत, या इसको पेडिसलेट कहेंगे हम। पेडिसलेट के साथ साथ ही अगर हम इसमें देखेंगे सहपत्र को, तो जिस स्थान से ये पुष्प निकला हुआ होता है उस स्थान पर जो है हम देख सकते हैं कि यहाँ पर एक छोटी संरचना हमें दिखाई देती है जिसको हम सहपत्र कहते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं छोटी संरचना में दिखाई देगी जिसको हम सहपत्र कहते हैं। अर्थात ये जो पुष्प होता है वो ब्रैक्टिएट होता है। इस पुष्प में जो है सभी चक्र इसके मौजूद हैं, सभी चक्र उपस्थित हैं, तो ऐसे में ये पुष्प कहलाएगा कंप्लीट। तो यहाँ पर ये जो पुष्प है वो कंप्लीट हो गया, पेडिसलेट हो गया, ब्रैक्टिएट हो गया। और इसकी सममिति की बात करें तो सममिति से आप यहाँ पर देख करके अंदाज़ा लगा ही सकते हैं कि ये जो पुष्प है वो होता है जाइगोमॉर्फिक, अर्थात एक व्यास सममित, क्योंकि इसको हम केवल एक ही काट से दो भागों में बांट सकते हैं। हालांकि ये जो है स्लाइटली जाइगोमॉर्फिक ही कहलाएगा। साथ ही चूंकि इसमें दोनों ही नर और मादा जननांग उपस्थित हैं तो ऐसे में जो है इसको कहेंगे हम बाइसेक्सुअल। ये आप देख सकते हैं कि ये मादा जननांग दिखाई दे रहा है और ये हमें दिखाई दे रहा है इसका नर जनन अंग। ये देखिए, ये नर जनन अंग दिखाई दे रहे हैं और ये मादा जनन अंग दिखाई दे रहे हैं। तो ऐसे में ये है बाइसेक्सुअल। और कंडीशन जो है यहाँ पर हाइपोगानस देखने को मिलती है और ये इर्रेगुलर पेंटामेरस कंडीशन यहाँ पर पाई जाती है क्योंकि ये पाँच के गुणक में है और साइक्लिक होता है। और कलर की बात करें तो ये जो पुष्प है आप यहाँ पर जो है देखिए येलो कलर का पुष्प जो है हमें दिखाई देता है। अब हम सबसे पहले इसमें देखेंगे इसके बाह्यदल पुंज को, अर्थात कैलिक्स की बात करें तो कैलिक्स को हम इसकी बड़ में भी देख सकते हैं। देखिए ये जो है मैंने एक इसकी पुष्पकलिका हम ले रहे हैं। इस पुष्पकलिका में आप ये देखिए ये जो है बाह्यदल दिखाई दे रहे हैं आपको। इसमें भी जो है पुष्प के नीचे भी ये बाह्यदल देखिए, ये बाह्यदल हैं। इनकी संख्या आप देख सकते हैं कि ये जो संख्या है इनकी वो फाइव है, फाइव होते हैं ये बाह्यदल। ये वन टू थ्री और ये फोर और ये फाइव, फाइव होते हैं। और ये जो कलर आप देख रहे हैं ग्रीनिश येलो कलर है, तो ऐसे में इनको हम कहेंगे दलाब कहेंगे, क्योंकि दल का जो रंग है इन्होंने ले लिया है, तो इसलिए दलाब कहलाते हैं ये। साथ ही अगर हम इनको देखें तो ये जो है आपस में जुड़े हुए नहीं हैं, बिल्कुल अलग-अलग हैं, तो ऐसे में ये कंडीशन हमारी कहलाती है पॉलीसेपेलस। तो यहाँ सेपल्स जो हैं वो फाइव हो गए, पॉलीसेपेलस कंडीशन है। और साथ ही जो यहाँ पर और सेपल होगा वो अग्रस्थ स्थिति में होता है, जो विषम बाह्यदल होता है सबसे वो अग्र स्थिति में देखने को मिलता है। इस तरीके से हम देखें तो अगर पुष्प को हम ऐसे जो देखेंगे तो ये जो विषम बाह्यदल होगा वो अग्र स्थिति में देखने को मिलेगा, जो कि आप देख सकते हैं यहाँ पर। और इसके विन्यास की बात करें जो कि बिल्कुल ही जो है सुस्पष्ट दिखाई दे रहा है कि इसके अंदर जो विन्यास हमें देखने को मिलता है वो मिलता है क्विंकनशियल विन्यास। इस क्विंकनशियल विन्यास को हम आसानी से इस पुष्प के अंदर पता कर सकते हैं, जिसके अंदर दो जो बाह्यदल होंगे वो बिल्कुल बाहर होंगे और दो जो हैं वो अंदर होंगे, और ए जो बाकी एक है वो व्यवर्तित क्रम में विन्यासित होगा। हम देखें तो देखिए ये वाला जो है आप देख सकते हैं कि दोनों तरफ से सबको ढके हुए, तो ऐसे में ये देखिए ये जो है सबसे बाहर है, इसके बाद जो है एक में ये जो है सबसे अंदर मिलेगा आपको एक, और बाकी एक और जो है फिर ये बाहर अंदर, इस तरीके से केवल एक जो है वो व्यवर्तित क्रम में पाया जाएगा, बाकी दो अंदर और दो बाहर जो है आपको यहाँ पर दिखाई देंगे। ये देखिए हम आसानी से देख सकते हैं, ये देखिए ये पूर्णतः बाहर है।
ये वाला भी पूर्णतः बाहर है और ये जो है दो है अंदर है और ये जो है अंदर बाहर है। तो ऐसे में ऐसा जो विन्यास है बाह्य दलों का वो कहलाता है क्विंकेंशियल। और बिल्कुल सुस्पष्ट यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं जो दलों की तुलना में हालांकि काफ़ी छोटे हैं और उनको दलाभ कहते हैं, स्लाइटली, अ, दलाभ हैं ये। पूरी तरीके से जो है इन्होंने पीला रंग तो ग्रहण नहीं किया है, इसलिए ये दलाभ जो है स्लाइटली कहलाएंगे। और इसके पश्चात अगर हम इनको देखें, दलों की बात करें तो आप यहाँ पर दलों को देखिए और इस पुष्प कलिका के अंदर हमें दलों का जो विन्यास है वो बाहर से देखने पर ही पता चल रहा है। ये देखिए, बिल्कुल साफ तरीके से हम यहाँ पर इसका विन्यास देख सकते हैं जो कि है एस्केंडिंग इम्ब्रिकेट। एस्केंडिंग इम्ब्रिकेट विन्यास दलों के अंदर दिखाई दे रहा है, जिसको हम आरोही कोरछादी कहते हैं। इस आरोही कोरछादी विन्यास के अंदर हम देख सकते हैं कि एक दल जो होता है वो कम्प्लीटली बाहर होता है, ये देखिए जो कि ये वाला है। एक जो होगा वो पूर्णतः अंदर होता है, जो कि ये वाला हम देख रहे हैं वो पूर्णतः अंदर है। और तीन के अंदर जो हम विन्यास देख रहे हैं वो व्यवार्तित विन्यास है। देखिए ये वाला जो है वो एक तरफ से इधर से अंदर हो गया और इधर की साइड से बाहर हो गया। ये वाला भी इधर से अंदर हो गया और इधर से जो है ये बाहर हो गया। और इस वाले को भी देखें हम तो व्यवार्तित विन्यास है। बाकी ये वाला जो है वो बिल्कुल अंदर है और ये वाला जो है वो बिल्कुल ही बाहर है। तो ऐसा जो विन्यास है वो कहलाता है एस्केंडिंग इम्ब्रिकेट विन्यास कहलाता है। इसके पश्चात हम देखें तो ये आपस में ये और देख लीजिए कि ये जो है बिल्कुल अलग-अलग हैं, तो ऐसी कंडीशन कहलाएगी पॉलीपेटलस। और कलर की बात हमने यहाँ करी ली जो कि येलो है। तो एक बार जो है हम पुनः चर्चा कर लेते हैं। देखिए यहाँ पर जो पेटल्स हैं वो फाइव हैं, कंडीशन पॉलीपेटलस है, कलर इनका येलो है और जो इनका एस्टिवेशन था वो है एस्केंडिंग इम्ब्रिकेट। इसके पश्चात अब इनको हम निकालते हैं और निकालने पर हम देखेंगे कुछ हद तक इस तरीके की स्थिति हमें दिखाई देगी जो कि है पुमंग और जायांग की। तो एंड्रोशियम की हम बात करें तो एंड्रोशियम जो है यहाँ पर अगर हम देखें वो बना हुआ होता है दस स्टेमन्स या दस पुंकेसरों के द्वारा। ये देखिए, ये जो है हमें दिखाई दे रहे हैं स्टेमन। ये स्टेमन्स जो हैं यहाँ पर काफ़ी विशेष हैं, जो कि आप या देखिए ये तीन तो आपको अलग दिखाई दे रहे हैं जो कि काफ़ी बड़े हैं इनके पुतंतु। इसके पश्चात ये चार दिखाई दे रहे हैं अलग, जिनके मीडियम लंबाई के पुतंतु हैं, और तीन दिखाई दे रहे हैं बहुत ही छोटे पुतंतु वाले, जो कि ये ये देखिए इस तरीके से स्थिति में है ये। यस, ये देखिए ये वाले जो तीन हैं वो ये बंदे पुंकेसर होते हैं जिनको हम स्टिमिनॉइड कहते हैं, और ये वाले जो चार हैं वो इनसे बड़े हैं, और ये जो तीन हैं वो इनसे भी बड़े हैं। अर्थात हम कह सकते हैं कि three plus four plus three इस तरीके के विन्यास में ये यहाँ पर हमें देखने को मिलते हैं। हालांकि ये दो चक्रों में विन्यासित रहते हैं पुंकेसर, और पुंकेसर जो हैं ये बिल्कुल पृथक है, तो ऐसी कंडीशन जो है कहलाती है पृथक पुंकेसरी, पृथक पुंकेसरी कहलाती है। और जैसा कि आपको बताया कि यहाँ डिप्लोस्टिमनस कंडीशन भी है, दो चक्रों में मिलेंगे, और अंदर वाले जो तीन होते हैं वो स्टिमनॉइड बन जाते हैं, और पॉलीएंड्रस कंडीशन है। एंथर की बात करें तो आपको यहाँ एंथर भी दिखाई दे रहे हैं। देखिए ये परागकोश हैं, और ये परागकोश बिल्कुल जो है आप यहाँ पर साफ तरीके से देख सकते हैं कि जो परागकोश है वो डायथेसियस है। डायथेसियस परागकोश आपको यहाँ पर दिखाई देंगे। और ये परागकोश जो होते हैं वो इस पुतंतु से देखिए आप निचली वाली सतह से संलग्न है, तो ऐसे में इनको कहेंगे हम पृष्ठ लग्न, या इंग्लिश में कहें तो डोर्सीफिक्स कहलाता है। इनका मुख जो है वो अंदर की ओर रहता है, पुष्प के अंदर की ओर, ऐसी स्थिति कहलाती है इंट्रोस। और इसमें हम देखें तो ये जो बीच वाले दिखाई दे रहे हैं हमें, इनका जो एक तरीके से स्फुटन होता है वो ये जो पोर दिखाई दे रहे हैं अगले सिरे पर, इनके द्वारा होता है। और इनका जो होगा वो लंबाई जो है एक तरीके से कह सकते हैं कि लॉन्जिट्यूडिनल तरीके से इनका डाइसेंस होगा, और इनका जो है वो इस एपिकल पोर के द्वारा देखने को मिलता है। और अगले ये तीन जो हैं वो बिल्कुल बंद जो है हमें देखने को मिलते हैं। ये वाले देखिए आप, ये जो तीन देख रहे हैं वो स्टिमिनॉइड बनाते हैं। इनके अंदर आपको पराग कोश जो है वो बहुत ही, ये देखिए ये सूक्ष्म पराग कोश दिखाई देंगे जो कि जननक्षम नहीं है। एक तरफ आप इस वाले पराग कोश को देखें और दूसरी तरफ आप जो है इस वाले ये देखिए, तो ये जो है ये नॉर्मल स्टेमन है, सामान्य पुंकेसर है ये वाला, और ये वो है जिसने बद्ध पुंकेसर, जिसको हम स्टेमिनोड कहते हैं, ये वो है। तो ये जो है वो जननक्षम है और आप देख सकते हैं कि इसकी जो पुतंतु है वो हशियाकार आकृति में पाया जाता है। ये देखिए परागकोश भी बहुत स्पष्ट हैं जो कि द्विकोष्ठी परागकोश हैं। अब इसके पश्चात हम बात करेंगे इसके नेक्स्ट जो साइकिल है पुष्प की, गाइनोसियम की। तो गाइनोसियम जो है इस पुष्प में हमें ये देखिए ये गाइनोसियम दिखाई दे रहा है। इन सबको अगर हम हटा दें इस पुष्प के अंदर से, ये देखिए मैं बारी बारी से इन सबको हटा देता हूँ जिससे कि आप इसके मादा चक्र को सही तरीके से देख पाएंगे। ये जो ग्रीन कलर में आप देख रहे हैं ये सबको हमने हटा दिया यहाँ से। ये बाह्य दलों को भी हटा देते हैं। ये जो स्ट्रक्चर आप यहाँ पर देख पा रहे हैं ये है इसका गाइनोशियम। इस गाइनोशियम की हम बात करें तो ये होता है मोनोकार्पिलरी, अर्थात यहाँ पर एक अंडपी स्थिति पाई जाती है। ये एक अंडप से मिलकर के गाइनोशियम बना हुआ होता है, तो ये एक अंडपी स्थिति यहाँ पर देखने को मिलती है। ये पूरा जो है एक अंडप है, तो ऐसे में ये एक अंडपी स्थिति देखने को मिलती है। और इसकी अगर हम आकृति की बात करें तो देखिए सिकल शेप है, जिस तरीके से हंसिया रहता है, दराती रहती है, उस तरीके की आकृति का ये देखने को मिलता है। ओवरी सुपरियर देखने को मिलेगा। यूनिलोकुलर कंडीशन यहाँ पर पाई जाती है। एक कोष्ठ जो है यहाँ पर पाया जाएगा, क्योंकि ये जो ओवरी है, ये जो दिखाई दे रही है आपको ओवरी है पूरी, तो यहाँ पर जो स्थिति है वो यूनिलोकुलर है। और प्लेसेंटेशन जो देखने को मिलेगा वो मिलेगा मार्जिनल, जिसको हम सीमांत कहते हैं। यहाँ इस तरीके से अंदर बीजांड लगे हुए हैं सीमा के अंत पर, इसलिए सीमांत जो है ये मार्जिनल प्लेसेंटेशन कहलाता है। और ये जो भाग है छोटा सा, इसको हम कहते हैं इसकी स्टाइल, और ये अग्रस्थ सिरा जो है इसका वो है स्टिग्मा। यहाँ पर ये ओवरी काफ़ी लंबी दिखाई दे रही है। ओवरी लंबी है इसलिए इसके अंदर जो फल बनेगा वो भी काफ़ी लंबा बनता है, जिसको हम फली कहते हैं या सिम्ब कहते हैं, जिसकी बात हम बाद में करेंगे। तो ये छोटा सा जो पार्ट है वो इसकी स्टाइल और ये जो अग्रस्थ पार्ट है ये इसका स्टिग्मा। वर्तिकाग्र की बात करें तो वर्तिकाग्र जो होती है वो यहाँ पर स्टिग्मा जो होती है वो कैपिटेट होती है अर्थात समुंड होती है। स्टाइल जो है इसका काफ़ी स्मॉल होता है। और अब फ्रूट की बात करें इसके पश्चात, इसके ओवरी फ्रूट की बात करने से पहले हम मैं इसके ओवरी के बारे में बता देता हूँ आपको। अगर आपको ओवरी जो है जब हम लैब में इसका प्रैक्टिकल करते हैं तो आप इसकी ओवरी का जो है टीएस काट सकते हैं। यहाँ से ईजी गोइंग जो है आप इसका टीएस ब्लेड की सहायता से आसानी से काट सकते हैं। ये देखिए जब इसका आप टीएस काटेंगे तो इस तरीके से ये यहाँ से इसको जो है हम कट लगा देते हैं तो इस तरीके से दिखेगा आपको ये टीएस में जब माइक्रोस्कोप के नीचे लगा के देखेंगे। इसकी चर्चा हम थोड़ी देर बाद जब हम फ्लोरल डायग्राम बनाएंगे तो उसमें भी बात करेंगे। फ्रूट की बात करें तो इसके जो फ्रूट हैं वो कहलाते हैं लेग्यूम अथवा पॉड, और इस तरीके के जो हैं इसके फल होते हैं। काफ़ी लंबी ये फलियां होती हैं इसकी और काफ़ी मजबूत भी होती हैं। इन फलियों की लंबाई जो है एक से लेकर के दो फीट तक होती है और काफ़ी मोटी होती है। ये काफ़ी पतली है, बाकी काफ़ी मोटी जो है ये पाई जाती हैं। और इसके अंदर जब हम देखते हैं तो कुछ हद तक इस तरीके की संरचना इसकी अंदर से होती है। ये देखिए इस तरीके से इसके अंदर बीज होते हैं और ये बीज जो है वो चैम्बर्स के अंदर बंद रहते हैं। अब इसकी हम करेंगे बात पुष्प सूत्र की और साथ ही साथ इसके फ्लोरल डायग्राम की। तो इसका पुष्प सूत्र तो जो है हम आसानी से लिख ही सकते हैं। ये जो है इसका ब्रैक्टिएट, जाइगोमॉर्फिक, साथ ही साथ बाइसेक्सुअल के फाइव हैं, सी फाइव हैं और ए अर्थात एंड्रोशियम जो है वो three plus four plus three staminode जो है आपको बता ही दिया था कंडीशन। और जो इसका गाइनोशियम है वो मोनोकार्पिलरी है, स्थिति जो है यहाँ पर सुपरियर देखने को मिली। और ये जो है इसका फ्लोरल डायग्राम है। फ्लोरल डायग्राम में आप ये देखिए कि ये जो है इसका ओवरी है और इस ओवरी में आपको ये एक बीजांड दिखाया हुआ है, मार्जिनल प्लेसेंटेशन दिखाया हुआ है। यहाँ पर देखिए मार्जिन्स पर जब बीजांड लगता है तो ऐसी स्थिति मार्जिनल प्लेसेंटेशन कहलाती है। ये इसके बाद हम देखें तो ये जो है आपके स्टेमन्स हैं जो कि टेन हैं। टेन में से जो है सेवन तो जो है वो जननक्षम हैं, फर्टाइल हैं, और बाकी जो तीन थे वो हैं आपके स्टेमिनोड के रूप में बंद पुंकेसर हैं। और ये जो है विन्यास जिसकी हम बात कर रहे थे, एस्केंडिंग इम्ब्रिकेट विन्यास देखने को मिलेगा दलों के अंदर, जिसके अंदर आप देख सकते हैं कि ये वाला सबसे अंदर होता है, ये सबसे बाहर और बाकी तीन के अंदर जो है विन्यास देखने को मिलेगा हमें व्यवहारित। ठीक इसी प्रकार जो है अगर हम देखें तो ये जो पांच बाह्य दल हमें दिखाई दे रहे हैं और विन्यास देखने को मिलेगा क्विंकेंशियल, जिसके अंदर ये देखिए दो बाहर, ये वाला और ये वाला, और बाकी ये जो है वो इनमें से दो अंदर पूर्णतः और दो पूर्णतः बाहर, एक ये वाला जो है वो व्यवहारित है और ये इसका सहपत्र है। तो ये तो बात हो गई इसके फ्लोरल फॉर्मूला की और साथ ही साथ इसके फ्लोरल डायग्राम। इसी के साथ आज की यह ऑनलाइन practical क्लास यहीं पर समाप्त होती है, जिसमें हमने बात करी थी इस पादप Cassia fistula के बारे में, जो कि था सीजलपिनोइडी उपकुल का। और इस उपकुल में कई सारे पादप और भी रखे गए हैं, चाहे वो इमली है, इसके अलावा गुलमोहर है, इस तरीके के पादप और भी हैं, केसिया टोरा भी है, जिनका भी हम पुष्प का विवरण आसानी से डिसेक्शन कर सकते हैं और इससे कुल के जो लक्षण हैं उनको समझ सकते हैं। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.